इकत्तिस अक्टूबर वो दिन वो घड़ी कैसे भूल सकता हूँ शचिन्दा सोई हुए थे और मैं पास बैठा हुआ उनके अंतिम दर्शन कर रहा था शचिन्दा जिन्नों ने मुझे संगीत भी दिया और प्यार भी आज हमेशा के लिए खामोश हो गए थे वो खामोश तो थे लेकिन मुझे यू लग रहा था जैसे उनकी आवाज मुझे कुछ कह रही है मुझे याद दिला रही है वो वो सबी घड़िया जो मैंने उनके साथ गुजारी शुरू से आखिर तक शुरू कब शुरू हुआ उनका और मेरा साथ हाँ याद आया पहली मुलाकात उनकी आवाज से हुई कॉलेज के जमाने में मुझे सिर्फ दो गायकों के रिकॉर्ड खरीदने का शौक था एक थे सैगल साथ और दूसरे एसडी बर्मन वो उनका गाना था ना क्या हाँ धीरे से जाना बगियन मेरे भवरा धीरे से जाना बगियन उंगिला रोंगिला रोंगिला रे रोंगिला तो ये दोनों गाने मैं स्कूल और कॉलेज में स्टेजों पर गाया करता था और प्राइज भी लिया करता था फिर मैं बंबई आया मेरे बड़े भाई साब याने कि आप कि अशुक कुमार साब उस वक्त बहुत बड़े फिल्म स्टार बन गये थे मैंने आते हैं उनसे का दागमन तुम तो फिल्मी दुनिया में सब कुछ कर सकते हो मेरे एक काम कर दो ना वो बोले क्या काम मैं तड़ाक से बोला मुझे शचिंद बर्मन से मिला दो ना वो बोले बस इतनी सी बात अरे मैं तो उन्हें अच्छी तरह जानता हूँ मेरी फिल्मे म्यूजिक भी दे रहे हैं चल उनके घर चलें और हम पहुँचें उनके घर वहाँ जब मैं उनसे मिला तो मेरी खुशी का ठिका ना नरा बड़े निराले लगे धोती, कुर्ता और दोनों कलाईयों में चमेली के गज़े तंबाको वाला पांच चबाते चबाते हार्मोनियम बजा रहे थे और उनके पास बैठा एक छोटा सा नटखट लड़का चश्मा लगा तबला बजा रहा था जानते हैं वो बच्चा कौन था आपका आड़ी बर्मन और हम लोगों का पंचम कुछ देर बाद दादा मुनी ने सचिंदा को बताया कि ये जो मेरा भाई है न ये भी थोड़ा थोड़ा गा लेता है वो बोले तुमारा भाई का नाम है तुमारा मैं बोला मेरा नाम किशोर ओ किशोर अजरा गा उता तो मैंने उनका वही गाना गाया जो उस वक्त बहुत popular था बंगाली में गाना था कौन नगरिया जाओ रे बंसी वाले कौन नगरिया जाओ हाँ हाँ कौन नगरिया जाओ तो वह तो हस्ते हस्ते बोले वंडर्फूल यह तो हमारा कॉपी करता अरे दादा मुनी एक आवाज बहुत अच्छा है खुब भालोगान करे आम यह के निश्चो चांस दे वो बस फिर क्या था मैं सोज भी नहीं सकता था कि शचिन्दा मुझे गाना गवाएंगे मैं तो फूल कर कुपपा हो गया मुझे खुब भालोगान कर दो हमारा कुपपा है मुझे खुब भालोगान कर दो हमारा कुपपा है मुझे खुब भालोगान कर दो हमारा कुपपा है पहली बार शचिन्दा ने मुझे गवाया फिल्म आठ तिन में पूरा गाना नहीं था दो तीन लाइने थी वो गाना था अरे बाका सिपईया बाका सिपईया घर जई हो घर जई हो पहला पूरा गाना उनके लिए मैंने फिल्म बाहर में गाया वो गाना था कुसूर आपका हुजूर आपका मेरा नाम लीजी ये न मेरे बापका मगर ये गाना बंबज में मैं नहीं गाया मदराज में गाया वहाँ उन्होंने मुझे अपने ही कमरे में ठहरा है और तब मुझे मालूम हुआ कि संगीती उनका जीवन था उठते बैठते चलते फिरते हर बात संगीत की होती हर काम सुरिला होता शचिन्दा मुझे बार-बार समझा थे कि देख कि शौर यूँ गा ऐसा गा और फिल करके गा एक्स्प्रेशन के साथ ज़्यादा मुर्किया तान मारने से कुछ नहीं होता सीधा गाएगा तो गाना पबलिक को अच्छा लगेगा समझा ना फिर मेरे जीवन में वो दौर शुरू हुआ जिसका समझ ना सिर्फ शचिन्दा से था बलकि देवारन की अदाकारी से भी देव के लिए शचिन्दा ने सबसे पहले मुझे गाना गवाया फिल्म बाजी में वो गाना था तेरे तिरों में छुपे प्यार के तराने है नईया पुरानी है तूफान भी पुराने है डंडर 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 और फिर आई फंटूश फंटूश में एक बहुत धुख भरा गाना था सब कहने लगे ये नया लड़का किशोर ये गाना गा नहीं सकेगा सचिन्दा अड़ गए कि गाना किशोरी गाएगा मैं उसी से गवाऊंगा बस फिर क्या था मैंने गाया और उस गीच से सचिन्दा मेरे जीवन का एक हिस्सा बन गए उस गीच से उनमें और मुझमें वो नाता जुड़ा जिसे न दूरी तोड़ पाई है न मौप जिसे न दूरी तोड़ पाई है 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 कर दो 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 अब मैं आपको सचिंदा की कुछ ऐसी तज़ियरें दिखाऊं जो आपने पहले कभी नहीं देखी यह वो तज़ियरें हैं जो मेरे दिल में बसी रहती हैं और आज मैं उन्हें शब्दों में ढाल कर आपके सामने पेश कर रहा हूं पहली तस्वीर है शचिंदा की तबियत के बच्पने की जहां इतनी बड़ी उम्र होते हुए भी दिल उनका बिलकुल बच्चों जैसा था नई धुन में वो उसी तरक हो जाते थे जैसे बच्चा नए खिलोनों में उलज कर सब कुछ भूल जाता है नई धुन की लगन में उन्हेंने समय का ख्याल रहता ना आराम का कभी-कभी सुबर सबेरे छे बजे वो अपनी गाड़ी चला कर मेरे गर आ जाते और हौन बजा बजा कर मुझे जगाते और नीचे बुलाते मैं बेचारा आँखे मलता हुआ नीचे आता तो सचिन्दा कहते और किशोर तू सो रहा था क्या कोई बात नहीं रहे ज़रा सुन ये ट्यून कैसा बनाया है कभी-कभी रात के ग्यारा बजे ये कैक उनका फोन आ जाता किशोर तो सो रहा है क्या ओ आम रियली वेरी सौरी मैं कहता सचिन्दा इतनी रात के आप टेली फोन कर रहे हैं कोई गड़बड तो नहीं हुई दादा कहते अरे नहीं रहे गड़बड काई की जरा सुन ट्यून कैसा बना है बस फिर वो फोन पर एक गाना शुरू कर देते और मुझसे कहते चल तू भी गा मेरे साथ हाँ कुरा कांगज था ये मन मेरा लिख लिया ना मुस पे तेरा बोल बोल जरा अम मैं बोलता कुरा का आगज था ये मन मेरा अरे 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 इस टूपिट ऐसा क्यों गाता है ठीक से काना सचिंदा अभी बज़े है रात के ग्यारा बड़ी जोर से नीन ने है मुझे मारा आच्छा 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 शोजा काल शावेरे रियर्सल के बास ते घर पे आ जाना ठीक हाठीक मेंले था आच्छा आच्छा शोजा आच्छा आच्छा शोजा शाट काल शाच्छा रेक हाठीक कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अगली तज़्वीर शचिंदा के काम करने के ढंक के बारे में हैं जब मैं एक्टिंग और गाने में काफी बिजी हो गया और शचिंदा के लिए मुझे पकड़ना कुछ मुश्किल सा होने लगा तो एक दिन उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि जोर कि जोर मैंने का बोलो शचिंदा तु आप मेरे को प्यार नहीं करता मेरे को बिलखूल प्यार नहीं करता मैंने का नहीं सचिंदा एक स्वादिस्ट खाने मंगवाने शुरू किये और बोले यह खा और वो खा और वो मिठ़ए खाना अइए लगा आखिर में रशुगूल्ला खा कर मैंने कहा वा दादा वा शुचिंदा मज़ा आ गया मज़ा आगया क्या खाना खिला है आपने अच्छा अब मैं चलता हूं आराम करूंगा तो उन्होंने मुझे पकड़ लिया और चिला कर अपने नौकर से कहा एई दर्वाजा तो बार्शे बॉन कर दे हाँ अब बोल कि शोर तू जाएगा कैसे अब तेरे को रियसल करने ही पड़ेगी क्या समझा मुफ्त में खाना नहीं खिला में ले हाँ अब बो एक आदत उनकी ये भी थी कि कई बार वो जो बात कहते उसका बिल्कुल उल्टा एक्सप्रेशन उनके चेरे पर होता मुझे याद है एक बार मुनीम जी का गाना रेकॉर्ड हो रहा था फाइनल रियर्सल हुआ तो शचिंदा गुस्टे से उठकर खड़े हो गए और चिल्ला है स्टाप दिस रियर्सल बंद करो और उठकर मेरी तरब लपके मैंने सोचा नजाने क्या गड़बर हो गई मुझसे मगर शचिंदा ने मेरे करीब आकर गुस्ते ही गुस्ते में जानते हैं क्या कहा बोले कि जोर अगर ऐसा ही गाएगा तो मेरा गाना जरूर हीट होगा और एक बात बताओं शचिंदा के बारे में जो गायक उनके गीद गाते थे उन गायकों को और उनके गलों को वो अपने बच्चे की तरह ट्रीट करते थे गाना टेक करते हुए अगर किसी गायक को कोई सुर मुश्किल लगता तो शचिंदा उसको फौरण आसान कर देते मैं चूंकि उचलकूत की एक्टिंग जादा करता था मेरी आवाज की उन्हें जादा फिकर लगी रहती थी कई बार मुझे फोन करके कहते हलो किशोर मैं कहता हाँ दादा बोलो तो कहते वंडरफूल किशोर तेरी आवाज बिलकूल ठीक है ये कहकर खड़क से फोन रख देते एक जमाना ऐसा आया जब मुझे इंकम टैक्सम भरने के लिए बहुत सारे स्टेज प्रोग्राम करने पड़े तब शचिंदा की परेशानी और बढ़ गई स्टेज पर उचलते कूतते आवाज ठक रही थी मेरी और ठेस लग रही थी उनके दिल को एक दिन चलेया घर पे और डाट कर कहने लगे जोर आयम टेलिंग यू वेरी सीरियसली तू भी सीरियसली शून अगर तू अपनी आवाज को नहीं शमालेगा तो आवाज भी तेरे को नहीं शमालेगा फिर कोई और तो क्या हम भी तुमको गाना नहीं गवाऊंगा आई टेल यू बेरी सीरियसली बी केरफूल एक दिन तो उन्होंने कमाली कर दिया प्रेम पुजारी का प्रीमेर था मैं पहुचा उनके साथ मेरी आवाज कुछ खराब सी थी मैंने शचिंदा से कहा शचिंदा कल आपके रिकॉर्डिंग है और ये एर कंडिशन मुझे तो मैनेजर को भूले तुमको मालूम है हम कौन है हम इस पिक्चर का म्यूजिक डिरेक्टर है एस डी बॉर्मन और ये हमारा सिंगर है किशोर कुमार इसको खाशी आता है कल इसका गाना टेक करने का है कितने निराले थे शचिंदा सबसे और कितना प्यार किया करते थे हम सब को पर गाना टेक्टर मार इसका आता है कर दो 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 कभी कभी तो यह होता कि वो अगर अपनी कार में कहीं जा रहे हूं और सामने से मैं दिख गया तो जोर से चिला कर दोनों गाड़ियां रास्ते के बिच रुकवाते और वही रियर्सल शुरू कर देते दोनों तरफ गाड़ियों के लाएने लग जाती हौरन का शोर होता ड्राइवरों की चिला चिली होती मगर शचिंदा रास्ता नहीं छोड़ते अपनी ही धुन में मगन रहते एक बार इसी तरह रहा चलते हुए शचिंदा से भेट हो गई बोले किजोर एक शोर चल उतर अपनी गाड़ी से और मेरे गाड़ी में बैठ मैंने का सचिंदा मुझे किसी की रेसल पर जाना है मगर उन्होंने जित की बोले चल चल आज मौसम कितना अच्छा है देख कितने अच्छे बादल चायू है अपन थोड़ा घूम कर आते हैं बस मैं उनकी गाड़ी में बैठा और वो मुझे ले गए जादा नहीं सिर्फ पचास मील दूर कुछ हरे भरे खेतों के करीब आकर गाड़ी रोकी और बोले कि योर जब भी मैं खेत देखता हूँ तो जी करता है कि मैं खेत में खूब दोड़ूँ चल तू भी दोड़ मेरे साथ सचिंदा की आग्या को मैं तो टालने से रहा बस मैं भी उनके पीछे पीछे खेतों में भागने लगा भागते भागते उनको मूड आ गया उन्होंने कहा चल मेरे साथ गाना भी गा वहा मैंने कह शचिंदा कौनसा गाना बोले 아रे वही वही लोग मैं अरे शचिंदा का मन बिल्कुल बच्चों की तरव मासूम था और इसलिए उनका संगीत भी बड़ा भोला सा बड़ा कुमल सा हुआ करता था करता हुआ करता हुआ करता हुआ है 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 करता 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 है झाल झाल बड़ी सूनी सूनी है जिन्दगी ये जिन्दगी मैं खुद से हूँ रहा अजनभी अजनभी जब मैंने शचिन्दगी आखरी गाना रेकॉर्ड किया तो रेकॉर्डिंग पर म्यूजिक डारेक्शन करने हम सब के साथ इस टूडियो में नहीं थे बलके अस्पटाल में थे वो गाना रेकॉर्ड हुआ और आपने सुना लेकिन आपने वो कहानी नहीं सुनी जो इस गीत के सुरों में समाई हुई है जब इस गाने के रेयरसल हुई शचिंदा के घर तो उनकी तवियत जरा जरा खराब होना शुरूई हो गई थी मैं रेयरसल करता रहा और दाड़ा की आखों में एक अजीव सा दुख नजर आने लगा वो चुपचाप मेरी तरफ देखते रहे सुनते रहे और खामुश रहे मैरी असल खत्म करके उनके मकान से चल पड़ा बाद में ख़वर मिली के मेरे जाने के कोई पचीस मिनट बाद शचिंदा को दौरा पड़ा और वो गिर पड़े उन्हें बिस्तर पर लिटाया गया डॉक्टर आये और बोले इन्हें फौरन हॉस्पिटल ले जाना चाहिए लेकिन शचिंदा आड़ गये बोले नहीं मैं हॉस्पिटल नहीं जाओंगा किशोर ये गाना कर रेकॉर्ड करने वाला है जब रेकॉर्डिंग हो जाए तब तुम लोग मुझे जहां ले जाना चाहो ले जा सकते हो सब परिशान हो गये पंचम दोड़ा दोड़ा मेरे पास आया बोला किशोर्दा आप ही चलकर पिताजी को समझाईए ना रेकॉर्डिंग बाद में भी हो सकती है कुछ तरकीब निकाली है जिससे कि पिताजी फोरण हस्पताल जाने के लिए तयार हो जाए मैं फोरण पंचम के साथ शचिंदा के घर चल पड़ा अपनी आवाज मैंने जान बूच कर खराब बनाई और उसी बैठी हुए आवाज में मैंने शचिंदा से कहा दादा आप ही देखिए मेरी आवाज कितनी खराब है ये रिकॉर्डिंग कुछ दिनों के लिए टाल दीजिये न और हस्पिटल चले जाएए इधर मेरी आवाज ठीक हो जाएगी उधर आप हस्पिटल से लोट आएंगे और रिकॉर्डिंग हो जाएगी शचिंदा बोले देख किशोर गाना अच्छा होना चाहिए रे तेरी आवाज ठीक हो जाए तब ही रिकॉर्डिंग करना और अगर मैं रिकॉर्डिंग पर ना आ सका तो भी सोचना कि मैं तेरे सामने खड़ा हूँ और वैसे ही गाना जैसा मैं चाहता हूँ सचिंदा हॉस्पिडल गए और जैसा कि उन्हें भी शक था रिकॉर्डिंग के समय वो आने सके वो तो नहीं थे मगर उनका ख्याल बिल में था वो लग रहा था जैसे जैसे वो खुश सामने खड़े हूँ और कह रहे हूँ देख किशोर गाना अच्छा होना चाहिए हाँ गाना रेकॉर्ड हुआ गाने का टेप पंचम हॉस्पिटल ले गया और वहीं सचिंदा को सुनाया सुनकर सचिंदा की आखों से आंसु बह पड़े और वो चुपके से बूले पंचम मुझे मालूम था किशोर ऐसा ही गाएगा पंचम मुझे बूले कर दो कर दो कर दो कर दो कर सिर्च कर दो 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 बिच्छड गए सचिंदा मकर ऐसा लगता है कि वो वो यहीं कहीं पास कोने में छुपे खड़े हैं और बस बस अभी सामने आएंगे मुस्कराएंगे और कहेंगे किशोर देख मैंने कैसी ट्यून बनाई है पर नहीं यह सिर्फ मेरा भरम है शचिंदा अब कभी नहीं आएंगे उनकी यादें उनका संगीत तो हमेशा रहेगा मगर उनसा प्यार कौन देगा मुझे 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 कि एंट एंट नहीं लादत जो मैंने धाएंगे व व व करता पिर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो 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 कर अब साथ न गुजरेंगे हम लेकिन ये फिजा वादी की दोह रात रहेगी बरसो भूले हुए अफसाने को जीवन के सफर मेरा ही मिलते हैं बिछड जाने को और दे जाते हैं यादे तनहाई में तड़ पाने को शचिंदा न सिर्फ संगीत का एक युग थे बलके हमारे जीवन का भी एक युग थे वो युग तो बीद गया मगर उस युग क्यादे हमारे दिलों में हमेशा जिन्दा रहेंगे जीवन के सुने बन में हमें दिला सदे दे रहेंगे कर दो